नमस्कार साथियों, मेरे YouTube चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, जैसा कि आपको अवगत है, आप सभी को दीक्षा पोर्टल पे 1 जनवरी 2021 से 31 मार्च 2021 के मध्य 25 नए कोर्स कंप्लीट करने हैं। आज की इस वीडियो में हम बेसिक कोर्स 21 प्रारंभिक साक्षरता में आकलन के भाग 6 आकलन की प्रश्नोत्तरी को लेंगे। हम जानेंगे कि इसके आकलन की प्रश्नोत्तरी में कौन-कौन से प्रश्न दिए गए हैं और उनके क्या-क्या उत्तर होंगे। साथियों, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आप चाहते हैं इस तरह की informative video आपको एक प्लेटफार्म पर मिले तो उसके लिए मैंने informative video व्हाट्सएप ग्रुप और informative वीडियो टेलीग्राम ग्रुप बनाए हुए हैं। आप चाहें तो मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। ग्रुप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिस पर क्लिक करके आप मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। साथियों, भाग एक से लेकर भाग पाँच तक की प्रश्नोत्तरी के लिए मैंने अलग से वीडियो बनाई है। आप चाहें तो उस वीडियो को देखकर भाग एक से लेकर भाग पाँच तक की प्रश्नोत्तरी को कंप्लीट कर सकते हैं। उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डाल दूंगा, उस पर क्लिक करके आप भाग एक से लेकर भाग पाँच तक कंप्लीट कर लीजिए। भाग पाँच कंप्लीट करने के बाद आप जैसे ही भाग छः पर पहुंचेंगे तो आपके सामने भाग छः आकलन प्रारंभिक साक्षरता में आकलन आपके सामने होगा। इस पे आप क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो वीडियो प्ले होनी स्टार्ट हो जाएगी। तो इसमें आप असेसमेंट पे क्लिक करेंगे, उसके बाद असेसमेंट आपके सामने होगा। एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे तो आपके सामने प्रश्न नंबर एक होगा। ज्योति जी द्वारा जीत के लिए स्क्रीन पर कुछ अभिलेख दिए गए हैं, उन्हें ध्यान से पढ़िए। 24 फरवरी आप अपने आप किताब लेकर बैठता है, पढ़ी हुई सामग्री को समझता है, जैसे पढ़ी कहानी से जुड़ी अपनी जिंदगी की घटना साझा की, जैसा मीता और उसके दोस्त के साथ हुआ था। मीता और जादुई जूते में वैसा मेरे साथ भी हुआ है। बहुत बार मेरे दोस्त मुझे चिढ़ाने लगते हैं। तीन मार्च वह मात्राओं में अंतर समझने लगा है, जैसे ई और आई, ए और आ, उ और औ। नंबर चार मार्च को वह जैसा बोलता है वैसा ही लिख देता है, जैसे जानवरों के लिए उसने लिखा हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। दिए गए अभिलेखों के आधार पर नीचे दिए गए कौन-कौन से आकलन के मापदंड आंके जा सकते हैं। नंबर एक, स्कूल के बाहर और भीतर अपनी पसंद की किताबों को स्वयं चुनकर पढ़ने का प्रयास करते हैं। नंबर दो, हिंदी की वर्णमाला के अक्षरों की आकृति और ध्वनि की पहचानते हैं। नंबर तीन, अपने स्तर और पसंद के अनुसार कविता, कहानी, कविता, चित्र, पोस्टर आदि को आनंद के साथ पढ़कर अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त करते हैं या प्रश्न पूछते हैं। और नंबर चार, विविध उद्देश्यों के लिए अपनी अथवा स्कूल की भाषा का इस्तेमाल करते हुए बातचीत करते हैं, जैसे जानकारी पाने के लिए प्रश्न पूछना, निजी अनुभव को साझा करना, अपना तर्क देना आदि। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट ऑप्शन नंबर सेकंड और ऑप्शन नंबर थर्ड, ये हमारे सही होंगे। इन पे हम क्लिक करेंगे और उसके बाद सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो ये हमारा सही हो जाएगा। उसके बाद जारी रखे पे क्लिक करेंगे। अब प्रश्न नंबर दो हमारे सामने है। आपके अनुसार प्रारंभिक साक्षरता में सतत आकलन के लिए दी गई किन किन तकनीकों का इस्तेमाल कर सकते हैं, सही विकल्प चुनिए। नंबर एक, अभिलेख यानी रिकॉर्ड्स। नंबर दो, कार्यपत्रक। नंबर तीन, सालाना परीक्षा। नंबर चार, पोर्टफोलियो। नंबर पाँच, चेकलिस्ट। नंबर पाँच, छः, काम के नमूने और नंबर सात, अवलोकन। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही होगा, सेकंड सही होगा, फोर्थ सही होगा, फिफ्थ, सिक्स्थ और सेवन्थ। केवल सालाना परीक्षा को छोड़कर बाकी सभी ऑप्शन आपके सही होंगे। इस पे हम क्लिक करेंगे और सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो ये हमारे सही हो जाएंगे। उसके बाद जारी रखे पे क्लिक करेंगे। अब प्रश्न नंबर तीन हमारे सामने है। शीला जी बच्चों के लिखित कार्य को जांचते समय बातचीत के रूप में विस्तार से प्रतिक्रिया देती हैं। आपके अनुसार इस तरह की प्रतिक्रिया के पीछे शीला जी का क्या उद्देश्य होगा? आप एक से अधिक विकल्प सुन, चुन सकते हैं। बच्चों द्वारा की गई हर गलती पर उनका ध्यान लाना और सुधार कार्य ठीक से करवाना। नंबर दो, बच्चों को सही तरीके से लिखने के तरीकों और बाकी यांत्रिक पहलुओं पर उनका ध्यान लगाना लाना। और नंबर तीन, बच्चों को उनकी कोशिशों के लिए प्रोत्साहन देना और लेख की बारीकियों पर उसका ध्यान लाना। और नंबर चार, बच्चों की लिखने की ललक को बिना चोट पहुंचाए उनको लेख के बेहतर लिखने के लिए सुझाव देना। तो इसमें आपका option number two, option number three और ऑप्शन नंबर फोर ये हमारे सही होंगे। इन पे हम क्लिक करेंगे और सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो ये हमारा सही हो जाएगा। उसके बाद जारी रखे पे क्लिक करेंगे। प्रश्न नंबर चार हमारे सामने है। श्यामलाल जी अपनी कक्षा में सब बच्चों का पोर्टफोलियो नियमित रूप से तैयार करते हैं। आपके अनुसार इन पोर्टफोलियो को वह कैसे बच्चों के आकलन के लिए इस्तेमाल कर पाएंगे? नंबर एक, बच्चों की पढ़ने, सुनने, बोलने आदि क्षमताओं को पहचानना व समझना। नंबर दो, बच्चों की अलग-अलग भाषाई क्षमताओं में प्रगति को देख पाना। नंबर तीन, रिपोर्ट कार्ड में बताई गई बच्चों की क्षमताओं के लिए प्रमाण इकट्ठा करना। नंबर चार, बच्चों की खुद के लक्ष्यों और सीखने की क्षमताओं को लेकर बनाई अपनी छवि को समझ पाना। और नंबर पाँच, बच्चों को क्या नहीं आता है ये बात ये माता-पिता को सबूत के साथ बता पाना। तो इसमें आपका option number first, option number second और ऑप्शन नंबर फोर्थ, ये तीन ऑप्शन आपके सही होंगे। इस पे हम क्लिक करेंगे और सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो ये हमारा सही हो जाएगा। उसके बाद जारी रखे पे क्लिक करेंगे। प्रश्न नंबर पांच हमारे सामने होगा। आपकी स्क्रीन पर किताब का एक पन्ना दिखाया जा रहा है। किताब मेरा घर एक बड़े मैदान के पास है। मिलिंद और राजनाथ ने ऐसे कुछ ऐसे पढ़ा। मिलिंद, मेरा घड़ा एक बड़ी मदन के पास है। राजनाथ, मेरा मकान एक पार्क के पीछे है। इन दोनों पढ़ने के तरीकों को कैसे आंका जा सकता है?
आप एक ही विकल्प चुन सकते हैं, दोनों ने ही किताब को बिल्कुल गलत पढ़ा है। नंबर दो, मिलिंद ने कुछ अक्षरों को फेर बदल कर जरूर पढ़ा है लेकिन वह सही पढ़ रहा है। नंबर तीन, राजनाथ का पढ़ा वाक्य अर्थ के ज़्यादा करीब है, यानी वह पाठ को समझकर पढ़ रहा है। और नंबर चार, दोनों की अपनी अपनी समझ से पढ़ रहे हैं, इसलिए दोनों ही सही हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर थर्ड सही होगा। उस पर आप क्लिक करेंगे और सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो ये हमारा सही हो जाएगा। उसके बाद जारी रखे पे क्लिक करेंगे तो प्रश्न नंबर छह हमारे सामने होगा। बिल्कुल शुरुआती कक्षा में आए बच्चों में भाषा संबंधी किन बिंदुओं का आकलन करना भाषा कक्षा की योजना बनाने में कारगर रह सकता है। नंबर एक, उनकी मौखिक भाषा की समृद्धता। नंबर दो, उनके इमरजेंट लिटरेसी व्यवहार या प्रिंट की अवधारणाएं। नंबर तीन, उनके अक्षर ज्ञान का। और नंबर चार, उनके लिखने की क्षमता का। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट और ऑप्शन नंबर सेकंड ये हमारा सही होगा। इस पे हम क्लिक करेंगे और सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो ये हमारा सही हो जाएगा। उसके बाद जारी रखे पे क्लिक करेंगे। प्रश्न नंबर सात हमारे सामने है। आपकी स्क्रीन पर एक वाक्य दिया गया है, उनके खाली स्थान भरने के लिए दिए गए विकल्पों में से जो दो उचित विकल्पों को चुनिए। नंबर एक, प्रारंभिक साक्षरता में आकलन में हम न केवल बच्चों के बढ़ते भाषा कौशल को आंकते हैं बल्कि इस बात पर भी गौर करते हैं कि बच्चे में fill in the blanks, print की दुनिया और फिल इन द ब्लैंक्स के बारे में कैसी छवि बन रही है। आप एक से अधिक विकल्प चुन सकते हैं। पढ़ने लिखने की प्रक्रिया, शिक्षक, शिक्षा प्रणाली, दोस्तों, आसपास की दुनिया, ज्ञान भंडार, खुद या स्वयं और सुनने बोलने का कौशल। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही होगा और उसके बाद ऑप्शन नंबर सेवन ये हमारा सही होगा। इन इस पे हम क्लिक करेंगे और सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो ये हमारा सही हो जाएगा। उसके बाद जारी रखे पे क्लिक करेंगे तो साथियों ये अपना कंप्लीट हो जाएगा क्योंकि इसमें सात ही प्रश्न दिए गए हैं। इसके बाद हम अपने मोबाइल का बैक बटन दबाएंगे और बैक बटन दबाने के बाद इसको कंप्लीट कर लेंगे। तो साथियों आज की वीडियो में इतना ही। आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और वीडियो पे कमेंट्स कीजिए। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे कि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद।